मात्र 5min में क्या बन सकता है? 5min में ये नाश्ता बन सकता है। बहुत ही हेल्दी है और खाने में ये बहुत ही tasty लगता है। आपके बच्चे बार बार इसे बनाने को कहेंगे। चलिए फिर देर न करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्राई पैन लेना है, उसमें तेल डालना है, एक चम्मच काली वाली सरसों डालेंगे, एक चम्मच साबुत जो धनिया होता है उसे क्रश करके डालेंगे, एक चम्मच हम यहाँ पे चने दाल को डाल देना है यहाँ पे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए उसके बाद एक चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे सफ़ेद तिल। इससे जो है हमारे नाश्ते में बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है, तो सफ़ेद तिल ज़रूर ऐड कीजिएगा। उसके बाद हमें एक चॉप किया हुआ प्याज ऐड कर देना है। प्याज को भी साथ ही साथ भून लेना है। एक शिमला मिर्च को लंबे लंबे स्लाइसेस में काट के डालने हैं और प्याज को भी हमें लंबे लंबे स्लाइसेस में ही चॉप करके ऐड करने हैं, इसमें डालने हैं। अच्छे से भून लेना है इसका, ताकि इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पे एक आलू को पतले वाले ग्रेटर से ग्रेट करके हम डाल देंगे और आलू को भी साथ ही साथ भून लेना है। दो हरी मिर्ची डालेंगे और साथ ही साथ स्पाइसेस के लिए कुछ मसाले ऐड कर रहे हैं, तो हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर ऐड करेंगे और यहाँ पे थोड़ी सी हम चाट मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। आप लोग अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लीजिएगा जैसे आप लोग खाते हो। उसके बाद फिर से इसे अच्छे से भून लेना है, चला लेना है, क्योंकि आलू, शिमला मिर्च और प्याज में काफ़ी मॉइस्चर होता है, तो इसी से हमारा मसाला जो है अच्छे से भून जाएगा। तो लो फ्लेम करके बढ़िया से इस मसाले को चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी बढ़िया से हमारा सब्जी जो है वो पक चुका है। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तक नहीं पका है, लेकिन ये एटी टू सेवेंटी परसेंट तक पक गया है। अब इसको अलग करके ठंडा कर लेना है और एक बाउल लेना है, उसमें हमें एक कप गेहूं का आटा लेना है और आधी कप चावल का आटा लेना है और इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी। पानी डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर देना है, क्योंकि इसका जो है गेहूं का आटा हमने डाला है तो इसमें लम्स वगैरह पड़ जाते हैं मिलाने में। तो हमने यहाँ पे पहले एक गिलास पानी डाला है छोटे गिलास से, उसके बाद फिर से हम आधे गिलास पानी और ऐड करेंगे और फिर से इसे अच्छे से घोल लेना है, अच्छे से मिला लेना है। फिर से हम इसमें आधे गिलास और पानी ऐड करेंगे, मतलब कि दो गिलास हम यहाँ पे पानी ऐड कर रहे हैं। गिलास जो है हमारा बड़ा नहीं है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, मीडियम साइज़ का है। और यहाँ पे जो सब्जियों को हमने पकाया था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। गेहूं का आटा जो बहुत ही बढ़िया से हमने मिक्स कर दिया, उसमें कोई गुठली कोई लम्स वगैरह नहीं रहे हैं। अब सब्जियों को इसमें ऐड कर देना और ध्यान देना है सब्जियों को हमें ठंडा करके ही डालना है, गरम-गरम इसमें नहीं डालना है, नहीं तो बहुत ही जल्दी इसमें गांठ पड़ जाती है, गुठली वगैरह रह जाती हैं, पड़ जाती हैं। अब इनको अच्छे से मिक्स कर देना है, मिला लेना है, ताकि सभी सब्जियां और मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो जाए, एक दूसरे में घुल मिल जाए।
अब इसको रख देंगे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे। अगर टाइम है तो, नहीं है तो फटाफट से इसे बना लेंगे। गैस चूल्हे पे फ्राई पैन रख के तेल डालेंगे। तेल जब अच्छा सा गर्म हो जाए तो दो चम्मच बैटर को डाल देना है और इसको अच्छे से फैला लेना है। इसके लेयर को थोड़े से पतले ही रखना है, जैसा हम रोटी चपाती बनाते हैं बिल्कुल उतने ही बड़े इसको अच्छे से फैला लेंगे और एक बराबर इसको कर लेना है। और यहाँ पे किनारे भी थोड़ा सा सेट कर लेंगे ताकि देखने में हमारा नाश्ता जो है वो सुंदर दिखे। अब इसको एक तरफ होने के बाद ही दूसरी तरफ इसको पलटना है। तो यहाँ पे अब हम पलट दे रहे हैं और देखिए दूसरी तरफ कितना सुंदर सा कलर आया है। ये खाने में बहुत ही tasty लगता है। आप इसे कोई भी अचार के साथ खा सकते हैं, बहुत ही tasty लगता है। चाय के साथ भी आप इस नाश्ते को ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरफ से बहुत ही बढ़िया सा कलर आ चुका है। अब हम इसको निकाल के प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सर्व कर लिया, जितना खाना था उतना हमने यहाँ पे बना लिया है। अब जब खाना होगा तो गरम-गरम फिर से हम बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से प्यारी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी के बटन को ऑल पे ज़रूर सेलेक्ट।